हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका all Oneday and other exam channel पे। तो इसमें हमको बताने वाले हैं कि RRB एनटीपीसी के लिए आप सभी के लिए एक जरूरी सूचना दी गई है रेलवे के द्वारा। ठीक है दोस्तों, तो इसके बारे में आपको बताते हैं कि जो सूचना दी गई है ये क्या है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर चैनल पहली बार चैनल सब्सक्राइब कर लें, वीडियो पसंद आए लाइक करना, पसंद डिसलाइक करें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों।
लाल बटन को दबाएँ और सब्सक्राइब करें हमारे इस YouTube चैनल को और इस बगल वाली घंटी को बजा दीजिए और हमारे चैनल से आप जुड़े रहिए और लगातार नए नए लेटेस्ट वीडियो पाते रहिए।
तो दोस्तों, आप सब जानते हैं कि रेलवे में लगातार भर्तियों के लिए अधिसूचना जारी की जा रही है और अलग-अलग हजारों पदों पर आवेदन आमंत्रित किए जा रहे हैं। लेकिन रेलवे की एक ऐसी भर्ती है जिसका देश के करोड़ों उम्मीदवारों को लंबे समय से इंतजार है, वह है RRB NTPC. जी हाँ दोस्तों, अब रेलवे भर्ती बोर्ड यानी कि आरआरबी रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड की उन्हीं नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी यानी कि NTPC non technical popular category की जो भर्तियां हैं उनके संबंध में रेलवे ने बेहद जरूरी सूचना दी है। और ये सूचना RRB NTPC भर्ती परीक्षा की तारीख के बारे में है। और यह उम्मीदवार के लिए जानना बेहद जरूरी है कि ये परीक्षा में 1.3 लाख से ज़्यादा पदों पर भर्तियां होने वाली है। इसमें जो परीक्षा कराई जाएगी वह 1.3 लाख से ज़्यादा अभ्यर्थी के लिए इसमें सिलेक्शन किया जाएगा। और इसके लिए देश भर से तकरीबन 1.26 करोड़ से ज़्यादा उम्मीदवारों ने आवेदन भी कर दिए हैं और आवेदन की प्रक्रिया महीनों पहले ही हो गई है। और इस भर्ती प्रक्रिया के लिए रेलवे ने अब तक 9 महीने पहले ही अधिसूचना जारी कर दिया था, जिसकी अब सारी प्रक्रियाएं पूरी कर ली गई है। अब केवल एग्जाम एग्जाम बचा हुआ है और तब से लेके ही आवेदन करने वाले करोड़ों अभ्यर्थियों को परीक्षा की तारीख और एडमिट कार्ड का इंतजार है। अब इस संबंध में एक सर्कुलर की चर्चा हो रही है। इस सर्कुलर को आप देख सकते हैं, ये स्क्रीन पर दिख रहा है। इस सर्कुलर में कहा गया था कि RRB NTPC टीयर 1 की परीक्षा जो है वह 13 मार्च 2020 को आयोजित कराई जाएगी। और जान ले दोस्त, 13 मार्च 2020 को आयोजित कराई जाएगी, जो अभी सर्कुलर चल रहा था। इसमें यह भी बताया गया है कि दूसरे चरण की कंप्यूटर आधारित जो परीक्षा है वह 23 मार्च से 30 अप्रैल तक चलेगी। जी हाँ दोस्तों, ये जो सर्कुलर अभी आपको ट्रेंडिंग कर रहा है और ये सर्कुलर सोशल मीडिया पर भी तेजी से वायरल हो रहा है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि रेलवे ने इस संबंध में कुछ और ही कहा है। रेलवे के अधिकारी ने के अनुसार ऐसा कोई आधिकारिक सर्कुलर जारी नहीं किया गया है और सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा सर्कुलर फर्जी है। जी हाँ दोस्तों, ये जो देख रहे हैं ये फर्जी था और उन्होंने उम्मीदवार को इस फर्जी सर्कुलर के बारे में आगाह किया है। और साथ ही रेलवे अधिकारी ने यह भी बताया है कि अभी तक बोर्ड ने परीक्षा की तारीख को लेकर कोई फैसला नहीं लिया है। गौरतलब है कि पहले भी आरआरबी यह कह चुका है कि भर्ती परीक्षाएं आयोजित करने के लिए एक बाह्य एजेंसी पर अंतिम फैसला होने के बाद ही परीक्षा का शेड्यूल व अन्य जानकारी जारी की जाएगी। अभी जब तक दोस्तों इनके पास बाह्य एजेंसी नहीं आ जाती है या फैसला नहीं हो जाता कौन बाह्य एजेंसी आपकी एग्जाम कराएगी, तब तक कोई शेड्यूल या अन्य जानकारी साझा नहीं की जाएगी और अभी एग्जाम के लिए कोई भी सर्कुलर जारी नहीं किया गया है। तकरीबन आपका एग्जाम जो होगा दोस्तों वो जून जुलाई तक जाएगा, ठीक है। तो चलिए, जैसा आपको दूसरा न्यूज आएगा मैं आपको अपडेट करूंगा। अभी लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो पसंद आए लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।